गुड मॉर्निंग स्वागत है फिर से इस वीजो में बच्चो आज की वीजो में हम दिसकस करेंगे क्लास 6 की वर्कशीट जो है आपकी एक समाज़िक अध्यन के और एक है गणित की तो दोनों ही वर्कशीट हम इस वीजो में दिसकस करने जा रहे हैं बच्चो आज की वर्कशीट उसमें आपको एक नक्षा दिया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं तो नक्षे में आपको कुछ दिशाय दी गई है आपको उसको समझना है और सब भी प्रशनों के उत्तर देने है तो बच्चो कहते हैं जो उपर चित्र दिया गया है अगर उसको ध्यान से देखेंगे तो चित्र में बच्चो दाई तरफ चित्र में दाई तरफ उपर की तरफ उपर एक तीर का निशान है देखिए चित्र में दाई तरफ क्या है बच्छो एक उपर तीर का निशान है ठीक है और अधिकतर मान चित्रों में दाई तरफ उपर एक तीर का निशान होता है जिसके उपर अक्षर U लिखा होता है तो ये कहना चारे बच्छो U का मतलब होता है उत्तर ठीक है चित्र में य ये जो उपर निशान दे रखा है, एरो का ये इसलिए होता है, ये उत्तर दिशा को दिखाता है, तो बच्चों अगर ये उपर वाले दिशा उत्तर है, तो आप बता सकते हैं, नीचे वाले कौन सी हुई? धक्षिन. ये कौन सी हुई? बताएज एक इसमे पूरव हैं कि पश तो बच्चो ये कौनसी है? ये आपकी है, पूरव और दूसकी है पश्यम। तो पूरव पश्यम इसे दे गए हूँ हैं। चली आगे देखते हैं। बच्चो इसे उत्तर देखा कहा जाता है। जब आप उत्तर दिशा को जानते हैं तो आप दूसरी दिशाय जैसे पूरव पश्विम दक्षिन के बारे में पता लगा सकते हैं चित्र में चार दो मुख्य दिशाओ उत्तर दक्षिन पूरव पश्रिम को दिखाया गया है ये प्रधान दुई विंदू कहा जाते हैं बीच की चार दिशाएं हैं उत्तर पूर्व, दक्षिन पूर्व तथा दक्षिन पश्चमी इन बीच रेखाओं की मदद से किसी भी स्थान से कहीं सही स्थीती का पता लग जाता है तो बच्चों कहते हैं कि जैसे कि उत्तर दिशा हो गई, नीचे हो गई दक्षिन और हमारी हो गई पूरव पश्चिन तो यहाँ पे जो दिशा होगी वो क्यां से होगी यहाँ पे क्या होगी उत्तर पश्चिन यहाँ पे दक्षिन, यहाँ पे उत्तर तो इस तरह से आपको इसके बीच की दिशा अगर पता चल जाएगी, तो आप क्या कर सकते हैं, बच्चों अगर बीच की दिशा पता चल जाएगी, तो आप आकी दशा, मतलब कहा जाना आपको इस तरह सा डिरेक्शन सा पता कर सकते हैं, जैसे कि बच्चों भ्यान से कि उसमें के दिखा रहा आपका विध्याले है विध्याले में थोड़े दूर क्या है हुआ ठीक है यह आपका सामुदा एक केंद्र है जो एपी यहां पर कुछ दुकान और यह खेल का मैदावन और यह पेड़ है ठीक है आपको जो कोशन दिया गया उसको पड़ते हैं और ब उत्तर है यह पूर्व है तो यह कौन से होगी उत्तर पूर्व यह दक्षिन है और यह पूरव है तो कौन से होगी दक्षिन पूर्व यह पश्रिम है और यह दक्षिन है तो कौन से होगी दक्षिन पश्रिम और यह उत्तर है और यह कौन सी है बच्चो यह पश्रिम है तो योगी उत्तर पश्रम तो यह हमें डिरेक्शिन्स बता रखी हैं अब आपसे कोशन पूछा गया कि विकास के घर से सामुदा एक केंद्र किस दिशा में हैं तो बच्चों देखिए विकास कहां पर है और फिर दूसर कोशन है खेल के मैदान से फल उदान की दिशा तीसरा है दुकानों से विध्यालों की दिशा तो बच्चों दुकानों से विध्यालों की दिशा कहां पर है विध्याले से दुकान की दिशा तो बच्चों इसके क्या है यह पश्चिम में आंसर आपका क्या हैगा पश्चिम विध्याले से दुकान कहा है पश्चिम दिशा में विध्याले से दुकान है बच्चों पश प्लुदान है ये छीकई तो ये खेल के मैदान में अगर ये है तो ये क्या ओगी दक्षिन डिशा तो खेल के मैदान से तक्षिन तीसरा है विकास की घर से सामधाय केंद्र देखे विकास का है इसमें यहाँ पर आपको विकास का घर दिया गया है और यह सामुदा एक केंद्र तो विशाल की घर से सामुदा एक केंद्र किसमे है नौर्थ में मतलब उत्तर दिशा में ठीक है तो बच्चो यही थे हमारी आज की वर्कशीट वर्कशीट नमर 20 जेंडरिक सब्जेक्ट था आपका शोशल साइंस जिसमें हमने सीखा कि कैसे हम डिरेक्शन सेख सकते हैं कौन सी कौन सी डिरेक्शन होती हैं फिर हमने कुछ रेफरेंस लिए कि यह यह है तो उसके कौन सी दिशा में पढ़ेगा बाई तरब उत्तर दिशा में कौन सी दिशा में चलिए अब दूसरी वर्कशी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चार कॉलम दिये गए हैं ना यहाँ पे A, B, C, D चार कॉलम्स आपको दिये गए हैं तो इन कॉलम्स में आप देख सकते हैं कुछ नंबर दिये गए हैं अब क्या कहते हैं वो कि मोहन की उम्रे कॉलम A और कॉलम D में है लेकिन B और C में नहीं है इसलिए मोहन 9 साल का है ठीक है उसने बुला A और D में है A और D में क्या 9 नमबर है A में भी है D में भी है क्या B और C में 9 नमबर इसमें भी नहीं इसमें भी नहीं तो जो नमबर इन दो करना है तो मोहन की उम्र अगर एक कॉलम और डी कॉलम में है बी और सी में नहीं है तो उसके उम्र कितनी है बच्चो नौ साल दूसरा कोश्चन है रूही की उम्र केबल बी में है इसलिए दो ही वर्ष होगी तो बच्चो जो दो है ये और किसी कॉलम में नहीं है तो रूही की उम्रे कितने होगे बच्चो दो अगला बताते हैं तरन जोद की उम्रे कॉलम A, B, D में है लेकिन C में नहीं है तो वो कौन सा नंबर है 11 जो 11 नंबर है वो A, B, C में नहीं है Sorry A, B और D में है और C में नहीं है C में आपको 11 दिखाए दे रहा है नहीं तो तरन जोद की उम्रे के आओगे 11 तो बच्चो इसी तरह से आप सब कोशन पूछन पूछन चाहरा है तो देखे समझते है रोहित की उम्रे कॉलम A और C में है लेकिन B और D में नहीं है तो बताइए रोहित कितने का हुआ A और C में एक ऐसा नमबर देखने है जो B और D में नहीं हो तो बच्चो पहले तो आप वो नमबर देखे जो A में है और B में नहीं तो 1 हो सकता है 3 नमबर दोनों में है 5 नमबर हो सकता है ठीक है और क्या इसमें A में और 9 नमबर हो सकता है एक, पांच, नौ, तेरा ये तीन नमबर है जो कि A में है और B में नहीं है A के साथ बच्चों हमारे किसनों होने चाहिए? एक, पांच, नौ, तेरा किसनों होने चाहिए? होने चाहिए आपके A और C में अब हम देखेंगे C में कौन से है? किया C में 1, 5, 9, 13 में से कोई number है C में 1 है, नहीं 5 है, yes 9 है, नहीं और 13 है, yes तो हमारा number बच्चोत, 5 है, 13 में सो होना चाहिए तो आप देखे, D में 5 है, 13 है 13 नंबर है, तो 5 हमारा answer होगा क्यूंकि 5, B और D दोनों में नहीं है आप ध्यान से देखिए 5 नंबर B और D दोनों में नहीं है तो आंसर आपका क्या हो गया 5 तो बच्चों कोशन था रोहित की उम्र बताने तो रोहित कितने साल का है 5 वर्ष का दूसरा है सलमान की उम्र B और C में है कॉलम B, C और D तीनों में है लेकिन A में नहीं है तो बच्चों नंबर देखना है में जो B, C, D में टीनों में हो लेकिन एक में नहीं हो देखिए 15 इन सब में है 15 इसमें भी है तो ये हमारा नहीं हो सकता 14 इन टीनों में है 14 इसमें नहीं है तीसरा है, कॉलम ए में आप किस प्रकार की संख्या देखते हैं, कॉलम ए अगर हम देखते हैं, तो बच्चों इसमें सारे क्या हैं, विश्रम संख्या हैं, और नमबर से, ठीक है, और नमबर से, एक, तीन, पांथ, साथ, नौ, ग्यारा, तेरा, पंदरा, सत्रा, उनिस, ये के अगर लगा लिए, जो कोई 10 साल का है, तो आप बोल सकते हैं, कि जो 10 है, वो A में नहीं है, लेकिन B में है, तो बताओ, अपके दोस्की उम्रे कितनी होगी, इस तरह कि सब खेल-खेल में, उम्रे निकालना सीख सकते हैं, और काफिय चीजे सीख सकते हैं, तो यही थे जो आज के हमारी गनित की वर्कशीट, इस वीडियो के मादे हम से हमने बच्चा जो वर्कशीट सॉल्फ करी हैं, कौन सी?